तो आज हम देखेंगे इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री में फर्दर फॉर्मूले। तो लास्ट क्लासेस में हमने देखा tan inverse x and tan inverse y, है ना, इसके सम को। आज हम देखेंगे tan inverse x and tan inverse y, इसके डिफरेंस को, ठीक है। तो tan inverse x minus tan inverse y। अब देखिए यहाँ पे आ, मुझे मालूम है tan a minus b basically होता है tan a minus tan b, sorry, upon one plus tan a tan b। अब इसके हिसाब से अगर हम चलते हैं, ठीक है, तो this must be equal to this tan inverse x and tan inverse y must be equal to हमारे पास होना चाहिए tan inverse, ठीक है ना, x minus y upon one plus x y, ये होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है कंप्लीट आंसर नहीं है, ठीक है, इसमें कुछ कंडीशंस हैं। अगर आपको बोला है कि x y is greater than minus one, ठीक है, तब तो ये कंडीशन है, लेकिन अगर x y less than minus one है तो यहाँ पे देखिए दो केसेस होते हैं। The first case is x greater than zero and y less than zero, ठीक है। In that case tan inverse x minus tan inverse y हो जाता है pi plus this whole thing, ठीक है। और यहीं पे x y is less than minus one हमें दिया हुआ है, बट हमें बोला है x less than zero and y greater than zero, other way round. यहाँ पे x जीरो से बड़ा था, y जीरो से छोटा था, लेकिन यहाँ पे x जीरो से छोटा है, y जीरो से बड़ा है। इन दैट केस ये बन जाएगा minus pi plus tan inverse x minus y one plus x y, ठीक है। ये फॉर्मूले हैं। अच्छा, ये फॉर्मूले देख के हमें डरने की ज़रूरत नहीं है कि अरे इतने लंबे लंबे फॉर्मूले हैं, ठीक है, ये एक केस है वो एक केस है, तो कैसे होगा, वो भी देखिए जब क्वेश्चन करेंगे प्रैक्टिकली आपको समझ में आते जाएगा, ठीक है। और इनफैक्ट मैं आपको एनकरेज करूंगा कि आप ये जो सारे डेरिवेशन है भले एग्जाम में ना पूछे जाएं, एक बार कीजिए ज़रूर, ठीक है, ये दिमाग में बैठ जाएगा, आपको इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री में आगे क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है ना। अब चलिए देखते हैं प्रूफ, ठीक है। अब आ, हमें tan इनवर्स x, ठीक है, इसको मैं ले लेता हूँ a, tan इनवर्स y इसको हम ले लेते हैं b, which means x is equal to tan a, right, ठीक है, and similarly y is equal to tan B, right, ये हो गया। अब a माइनस बी का हम फॉर्मूला यहाँ पे लिखते हैं, tan A minus B will be tan A minus tan B, ठीक है, upon one plus tan A tan B, fine, ये हो गया। अब tan A की वैल्यू क्या है, x है, tan B की वैल्यू क्या है, y है, तो हम इसको लिख सकते हैं x minus y upon one plus x y, ठीक है। Tan A minus B is x minus y upon one plus x y. अब इसमें हम केसेस देखेंगे और केसेस के अकॉर्डिंग इसको हम सॉल्व करेंगे। तो मुझे यहाँ पे कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है, हाँ, लाइक x की वैल्यू tan A है, y की वैल्यू tan B है, ठीक है, और tan A minus B जो है वो x minus y upon one plus x y है। अच्छा, दूसरी चीज़, ये tan इनवर्स x और tan इनवर्स y दिया हुआ है, दैट मीन्स ये जो x और y है ये ऑलरेडी इनवर्स फंक्शन का पार्ट है। इसका मतलब ये जो एंगल A और एंगल B है ये ऑलरेडी, ये दोनों के दोनों एंगल जो है माइनस नाइन्टी और नाइन्टी जो कि रेंज है tan की, उसमें लाई करना चाहिए, उसके बियॉन्ड नहीं जाना चाहिए, ठीक है। ये ये अजम्पशंस हम पहले से करके रखेंगे, इसी के बेसिस पे हमने सारे डेरिवेशन करने हैं, ठीक है। तो चलिए इसमें हम देखते हैं केस वन। तो केस वन है हमारे पास when x y is greater than minus one, ठीक है, ये हमने लिया हुआ है case one is x y is greater than minus one. अब देखिए यहाँ पे एक कंडीशन हो सकती है कि when x is greater than zero and y is greater than zero, ठीक है। अब देखिए हम आ, ये दिया हुआ है, अब इसको भी हम कैसे करेंगे, देखिए x is greater than zero मतलब x क्या था, tan a था, तो जो एंगल a है, अब देखिए x ऑलरेडी रेंज में लाई करता है, तो एंगल a जो है ये 90 और 0 के बीच में लाई करना चाहिए। अच्छा, y is greater than zero, y के करस्पॉन्डिंग एंगल क्या था, b है ना, क्योंकि x equals to tan A, y equals to tan B, यही हमने पुट किया हुआ है, तो b है ना, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ x equals to tan A and y equals to tan B, ठीक है। अब देखिए क्योंकि x और y जो है tan इनवर्स में लगा हुआ था ओरिजिनली, तो मतलब x और y तो अपने आ, इसका मतलब ये जो क्योंकि ऑलरेडी इनवर्स में है तो tan A और tan B जो है ये आ, जो tan इनवर्स के इन, जो रेंज है उसमें लाई करना चाहिए, मतलब माइनस नाइन्टी नाइन्टी के बीच में, ये जो एंगल A और एंगल B है माइनस नाइन्टी और नाइन्टी के बीच में लाई करना चाहिए। अब बिकॉज x इज पॉजिटिव तो ये जीरो और नाइन्टी के बीच में लाई करना चाहिए। अगेन y इज पॉजिटिव मतलब एंगल B जो है ये नाइन्टी और ज़ीरो के बीच में लाई करना चाहिए, ठीक है। लेकिन हमें निकालना क्या है, a माइनस बी, ठीक है ना। हम यहाँ पे a प्लस बी नहीं कर रहे हैं, a माइनस बी कर रहे हैं। अब देखिए अगर ज़ीरो जो है, सॉरी b जो है वो ज़ीरो और नाइन्टी के बीच में है, मैं इस पूरे एक्सप्रेशन में क्या करता हूँ, माइनस साइन मल्टीप्लाई करता हूँ, तो माइनस ज़ीरो ज़ीरो ही रहेगा, लेस देन माइनस, देखिए जब भी मैं माइनस साइन लगाता हूँ ना इन इक्वेशन में, जब भी मैं माइनस वन से इंटू करता हूँ इन इक्वेशन फ्लिप हो जाता है, तो ग्रेटर देन बन जाएगा माइनस बी, ग्रेटर देन बन जाएगा माइनस पाई बाय टू। अब इसको मैं फ्लिप करता हूँ, minus b as it is रहेगा, ये जीरो उधर चले जाएगा, माइनस पाई बाय टू इधर आ जाएगा, ठीक। अब ये वाला एक्सप्रेशन और ये जो लास्ट वाला इन इक्वेशन है, इन दोनों को मैं ऐड करता हूँ, तो zero plus minus pi by two minus pi by two आ जाएगा। यहाँ पे a है, यहाँ पे माइनस बी है, तो हमें मिल जाएगा a माइनस बी, और यहाँ पे पाई बाय टू है, यहाँ पे ज़ीरो है, तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा पाई बाय टू, ठीक है ना। इतना समझ में आ गया। अब क्योंकि a माइनस बी जो है tan के उस रेंज में लाई करता है माइनस नाइन्टी और नाइन्टी, तो हम क्या कर सकते हैं, सेफली लिख सकते हैं tan of a minus b is equal to x minus y one plus x y, ठीक है। इसका मतलब a minus b must be tan inverse x minus y one plus x y, fine. A की वैल्यू हम डाल देंगे tan इनवर्स x, राइट। अच्छा, b की वैल्यू डाल देंगे tan inverse y is equal to, ये एक्सप्रेशन हमें मिल गया, ठीक है। तो ये tan inverse x minus tan inverse y case one when x y is greater than minus one and x greater than zero y greater than zero, in that situation हमें ये मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, यहीं पे आप चाहे तो x less than zero and y less than zero का कंडीशन भी लेके आप चेक कर सकते हो, आपको क्या यही रिजल्ट मिलता है, कुछ और मिलता है, ठीक है। उसको आप एज अ होमवर्क कर लीजिए, ठीक है। मोरओवर ये जो आपको डेरिवेशन आपको समझा रहे हैं, देखिए ये भले एग्जाम में ना पूछा जाए, आप एक बार करिए ज़रूर, ठीक है। अब इसी में हम केस टू देखते हैं, when x y is less than minus one and x greater than zero y less than zero, ठीक है। ये केस नंबर टू है। अब इस सेकेंड केस में देखिए हम क्या करेंगे, पहले तो इसको देखते हैं, x is greater than zero, x के करस्पॉन्डिंग एंगल है a, that means angle A जो है वो ज़ीरो और नाइन्टी के बीच में होना चाहिए, ठीक। अच्छा, this y is less than zero मतलब y जो है वो माइनस नाइन्टी यानी कि pi by two and zero के बीच में होना चाहिए, ठीक। यहाँ पे मैं अगर माइनस साइन लगा देता हूँ तो minus y less than pi by two and zero, समझाने की ज़रूरत है। देखिए मैं पूरे को माइनस साइन से इंटू करूंगा, ये प्लस बनेगा, ये माइनस बनेगा, ये जीरो में प्लस माइनस कुछ भी करो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन क्योंकि इनइक्वेशन है ये इनइक्वेशन का साइन फ्लिप हो जाएगा, ठीक। अब जब मैं इस जीरो को इधर पाई बाई टू को उधर करूंगा तो ये इनइक्वेशन वापस फ्लिप होगा तो और मुझे ये रिजल्ट मिल जाएगा। अब इसको और इसको जब मैं मर्ज करता हूँ, सॉरी ये माइनस वाई नहीं, मुझे माइनस बी लिखना था, आई एम रियली सॉरी, ठीक है, बी लिखना था मैंने वाई लिख दिया, ओके। अब ये वाला पोर्शन एंड ये वाला पोर्शन दोनों को जब हम मर्ज करते हैं तो मुझे जीरो प्लस जीरो यानी कि zero less than a minus b less than यहाँ पे pi by two and pi by two यानी कि नाइन्टी प्लस नाइन्टी मुझे मिल जाएगा वन एटी। तो मुझे ये रिजल्ट मिल गया कि जो ए माइनस बी है वो क्या है, जीरो और वन एटी के बीच में है। अच्छा, अब हम देखते हैं, अब यहाँ पे मुझे x greater than zero y less than zero बोला है। अब y less than zero का मतलब माइनस वाई अगर मैं करता हूँ तो ग्रेटर देन जीरो आ जाएगा, ये बात समझ में आ गई। अगर y लेस देन जीरो है, मैं माइनस साइन अगर यहाँ लगाता हूँ तो ये इनइक्वेशन फ्लिप हो जाएगा, इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटीज का रूल यही है। अब क्योंकि minus y is greater than zero, मैं इन दोनों को जब मर्ज करूंगा तो x minus y greater than zero मिलेगा। अच्छा, एक्स वाई मुझे बोला है less than minus one, one को यहाँ शिफ्ट करते हैं तो ये माइनस वन यहाँ पे आ जाएगा, आगे बन जाएगा प्लस वन, तो वन प्लस एक्स वाई, अब यहाँ कुछ नहीं बचा तो ज़ीरो। अब देखिए मुझे x minus y upon one plus x y ये देखना था क्या है, ठीक है। तो x minus y greater than zero मतलब पॉजिटिव और one plus x y less than zero यानी कि नेगेटिव। दैट मीन्स इस टोटल की वैल्यू मुझे ओवरऑल पॉजिटिव अपॉन नेगेटिव यानी नेगेटिव यानी कि लेस देन जीरो मिलेगी, ठीक है। लेस देन जीरो का मतलब ये कौन से क्वाड्रेंट में हो सकता है, है ना, ये tan की वैल्यू है ना, हाँ ये tan की वैल्यू है, तो tan a minus b हमने यही निकालना था, tan a minus b की वैल्यू ये हमने निकाली थी ओरिजिनली, और this particular thing is less than zero, तो, अ, ये tan की वैल्यू लेस देन जीरो और tan नेगेटिव कब कब होता है, second quadrant and fourth quadrant में, ठीक है। लेकिन हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि a माइनस बी जो है जीरो और वन एटी के बीच में है, मतलब ये जो पर्टिकुलर थिंग है ये आपका यानी a माइनस बी जो है ये हमारा, हाँ, नाइन्टी और वन एटी के बीच में होना चाहिए। इसके हिसाब से a माइनस बी जो है जीरो वन एटी के बीच में है और जीरो से नाइन्टी के बीच में तो पॉजिटिव होता है और नाइन्टी से वन एटी के बीच में नेगेटिव होता है। अब यहाँ पे हमने देखा कि tan a माइनस बी, देखिए इस condition tan a minus b की वैल्यू क्या है, x minus y upon one plus x y, शुरू में हमने किया था।
और हमने देखा x माइनस वाई क्या है, positive, one plus x y क्या है, नेगेटिव, तो पॉजिटिव अपॉन नेगेटिव मतलब लेस देन जीरो, मतलब tan a माइनस बी मुझे क्या मिल रहा है, लेस देन जीरो। अब क्योंकि tan लेस देन जीरो मिल रहा है मतलब दिस मस्ट लाई, इसके अकॉर्डिंग मस्ट लाई बिटवीन 90 एंड 180, ठीक है। अब a माइनस बी जो है 90 और 180 के बीच में रह रहा है, लेकिन मुझे इसको क्या करना है, इसके पर्टिकुलर जो भी इंटरवल है इसका tan का, हाँ tan इनवर्स का, उसमें लाना है, ठीक है। मतलब इसको नेगेटिव अगर मुझे बनाना है तो ये माइनस नाइन्टी और ज़ीरो के बीच में होना चाहिए, तो मुझे इसको माइनस नाइन्टी करना है, इसको ज़ीरो करना है। अच्छा, इसको ज़ीरो कैसे करेंगे, माइनस पाई करके। तो हम एक काम करते हैं, इस पूरे में पाई माइनस कर देते हैं, that means pi by two minus pi less than a minus b minus pi less than pi minus pi. अब देखिए pi by two minus pi है ना, नाइन्टी माइनस वन एटी हो जाएगा माइनस नाइन्टी, यहाँ पे a minus b minus pi मिल जाएगा और यहाँ पे ज़ीरो मिल जाएगा। इतना हो गया। अब ये जो a minus b minus pi है ये माइनस नाइन्टी और ज़ीरो के बीच में, मतलब जो tan इनवर्स का रेंज होता है उसमें लाई करता है। अब मैं क्या करूंगा, tan a माइनस बी जो कि हमने ओरिजिनली निकाला था, tan a minus b is equal to क्या था, x minus y upon one plus x y, ये था। लेकिन हमने अभी देखा a माइनस बी जो है, हाँ, ज़ीरो वन एटी के बीच में है और नेगेटिव है माइनस नाइन्टी और वन एटी के बीच में, लेकिन इनवर्स कहता है कि मुझे ये वैल्यू क्या चाहिए, हाँ, माइनस नाइन्टी और ज़ीरो के बीच में। तो इसको माइनस नाइन्टी और ज़ीरो के बीच में लाने के लिए इस a माइनस बी को हटा के मुझे ये लिखना पड़ेगा। तो मैं इसको लिख लूँगा tan a minus b minus pi is equal to ये लिख लूँगा, ठीक है। इसको जब हम सॉल्व करेंगे मुझे ये वापस tan a माइनस बी ही मिलने वाला है, ठीक है ना। अब इसके बाद मैं इस tan को शिफ्ट करता हूं तो मेरे पास आ जाएगा a minus b minus pi is equal to, ठीक है, क्या मिल गया, हाँ, tan वहां शिफ्ट हुआ तो tan इनवर्स ये मिल गया, ठीक। पाई को वहां शिफ्ट करते हैं, a और b की वैल्यू डालते हैं। A क्या है मेरे पास, tan इनवर्स x, ठीक है ना, और b क्या है मेरे पास, tan inverse y is equal to minus pi को शिफ्ट करूंगा, ये दूसरी तरफ प्लस पाई बनेगा, प्लस इसको एज इट इज उतार देते हैं।
ठीक, तो ये हमारा दूसरा रिजल्ट प्रूव हो गया जब हमें क्या दिया हुआ है, x y is less than minus one, x greater than zero and y less than zero. ठीक है, अब नेक्स्ट केस देखते हैं। हमें बोला है x y less than minus one, x less than zero, y greater than zero. ठीक है, इस केस में tan inverse x minus tan inverse y का फॉर्मूला क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे आ, हम यहाँ पे आ, सबसे पहले x लेस देन ज़ीरो, अच्छा y ग्रेटर देन ज़ीरो का मतलब minus y is less than zero. ठीक है, यहाँ पे मैं एक माइनस साइन अगर लगाता हूँ तो ये लेस देन ज़ीरो मिल जाएगा। अच्छा, इन दोनों को जब मैं कंबाइन कर दूंगा तो x माइनस वाई दोनों को ऐड करता हूँ तो लेस देन ज़ीरो मुझे मिलना चाहिए। अच्छा, x minus y less than zero है, फिर दूसरी चीज़ x y मुझे जो है लेस देन माइनस वन मिला। अब इस माइनस वन को अगर मैं शिफ्ट करता हूँ तो यहाँ पे ये प्लस वन बन जाएगा, तो one plus x y less than zero. ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए हमने x minus y upon one plus x y की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, ये tan a minus b है। अच्छा, x minus y is what, देखिए negative, x minus y is what, negative. अच्छा, one plus x y is what, less than zero मतलब नेगेटिव। अब negative number divided by negative number, ठीक है, क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, मतलब ये टर्म पॉजिटिव है। अच्छा, ये किसकी वैल्यू है, ये tan a minus b की वैल्यू है, मतलब ये जो है पॉजिटिव है, मतलब ग्रेटर देन ज़ीरो है। अच्छा, ये पॉजिटिव है मतलब या तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है या फिर थर्ड क्वाड्रेंट में है। अब हम चेक करेंगे क्वाड्रेंट कौन सा है। अब देखिए मुझे x लेस देन ज़ीरो बोला है। अब रूल्स के हिसाब से क्योंकि x लेस देन ज़ीरो है तो इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री का रूल कहता है कि इसका जो करस्पॉन्डिंग एंगल यानी a है ये मुझे माइनस नाइन्टी और ज़ीरो के बीच में मिलना चाहिए। अच्छा, y हमें क्या बोला है, ग्रेटर देन ज़ीरो, y हमें बोला है ग्रेटर देन ज़ीरो, मतलब y जो है, हाँ, रूल्स के हिसाब से ज़ीरो और नाइन्टी के बीच में होना चाहिए। ठीक है, इतना हो गया। अच्छा, अब इसके बाद मुझे चाहिए x माइनस वाई, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे माइनस वन मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या होंगे, ये सारे इक्वेशन फ्लिप हो जाएगा। ठीक है, तो माइनस वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, minus one into y minus y बन जाएगा, minus one into pi by two minus pi by two बन जाएगा। अब देखिए इन इक्वेशन का साइन फ्लिप होगा, इसको जब मैं ऐसे करूंगा मतलब ये इधर आ जाएगा और ये इधर चले जाएगा, तो इन इक्वेशन वापस फ्लिप होगा, ये आ गया। ठीक है, अब इसको लेता हूं और सॉरी मैं बार बार y लिख देता हूँ यार, यहाँ पे ना b लिखना था मुझे, ठीक है, क्योंकि y का करस्पॉन्डिंग एंगल क्या है, b है, सॉरी। अच्छा, तो ये माइनस बी हम इसे लिखेंगे, b लिखेंगे, ठीक है, ओके। नाउ मैं इस पोर्शन को और इस पोर्शन को जब मर्ज करूंगा तो देखिए minus ninety minus ninety minus one eighty, यानी कि minus pi by two minus pi by two pi less than, अच्छा ए और माइनस बी ये हो जाएगा जीरो एंड जीरो, जीरो हो जाएगा। इतना समझ में आ गया। अब ए और बी जो है या माइनस वन एटी से लेके जीरो के बीच में लाई करना चाहिए, लेकिन हमने क्या बोला, tan ए माइनस बी जो है पॉजिटिव है, मतलब या तो फर्स्ट या तो थर्ड क्वाड्रेंट में। अब देखिए जीरो से माइनस वन एटी, जीरो यहाँ पे माइनस वन एटी यहाँ पे, ये रास्ता है, यहाँ पे तो tan नेगेटिव होता है, लेकिन मुझे tan क्या चाहिए, पॉजिटिव, मतलब इतना हिस्सा, मतलब a माइनस बी जो है it should lie between minus ninety से लेके माइनस वन एटी के बीच में, तो माइनस नाइन्टी से लेके माइनस वन एटी के बीच में ये लाई करना चाहिए, ठीक। अब a माइनस बी जो है वो माइनस वन एटी और माइनस नाइन्टी के बीच में लाई करता है, ठीक है, पॉजिटिव है, लेकिन मुझे इसको ज़ीरो और नाइन्टी के बीच में लाना है क्योंकि tan का जो रेंज है वो या तो फर्स्ट क्वाड्रेंट या तो फोर्थ क्वाड्रेंट ही होना चाहिए, सेकंड और थर्ड तो होना नहीं चाहिए। तो मैं क्या करूंगा कि इसको ज़ीरो बनाने की कोशिश करता हूँ। इसको ज़ीरो बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, थ्रू आउट पाई ऐड कर देता हूँ, तो माइनस पाई प्लस पाई, ठीक है, less than a minus B में, सॉरी ए माइनस बी में प्लस पाई कर देते हैं, माइनस पाई बाई टू में भी प्लस पाई कर देते हैं, ठीक है। तो माइनस पाई प्लस पाई हो जाएगा जीरो, लेस देन यहाँ पे आ जाएगा a minus b plus pi less than minus ninety plus one eighty हो जाएगा नाइन्टी। अब देखिए जीरो और नाइन्टी के बीच में ये पर्टिकुलर चीज जो है आ रही है, ठीक है। अब इसके बाद हम लिखेंगे, अब मुझे मालूम है tan a minus b is x minus y upon one plus x y, ठीक है, ये हमने लिखा हुआ है। अच्छा, a माइनस बी तो जो है हमने देखा माइनस जो है पर्टिकुलर इंटरवल में लाई नहीं करता है, लेकिन a माइनस बी के करस्पॉन्डिंग, क्योंकि a माइनस बी जो है माइनस वन एटी और माइनस नाइन्टी के बीच में लाई करता है, लेकिन मुझे चाहिए उसका इंटरवल। तो इसको जब हमने ये लिखा तो वो tan इनवर्स की रेंज में लाई करता है, तो मैं इस a माइनस बी को हटा के क्या करूंगा, a minus b plus pi लिख दूंगा। इसको मैं लिख सकता हूं tan is equal to अब इस tan को हम वहाँ शिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये बन जाएगा a minus b plus pi is equal to tan inverse a sorry x minus y and one plus x y, ठीक है। अब a और b की वैल्यू पुट कर देंगे और पाई को जो उधर शिफ्ट कर देंगे। A हमने क्या अज्यूम किया था, tan inverse x, b को हमने क्या अज्यूम किया था, tan inverse y is equal to pi उधर गया तो माइनस पाई बन गया और प्लस दिस पर्टिकुलर थिंग, ये हो गया। तो ये हमारे रिजल्ट प्रूव हो गए, ठीक है। तो आ, ये जो प्रूफ्स हैं आप इसको एक बार हाँ कि ये इसको करना ज़रूर ताकि ये कंसेप्ट आपके दिमाग में बैठ जाए। उसके बाद हम देखिए इससे क्या होगा, फॉर्मूले भी आपको लगभग लगभग याद होना शुरू हो जाएंगे और क्वेश्चन करने में भी आसानी होगी।